Welcome back everyone, welcome to civil services study. 412 test complete हो गए हैं यूपीपीएससी के लिए, यूपीएससी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अगला टेस्ट लगाते हैं। यह टेस्ट नंबर 413, 403, 413। इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न, एक लाइक करिएगा अगर टेस्ट पसंद आता है तो। तो क्वेश्चन नंबर वन है, आज है 27 जून जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो पृथ्वी पर क्वेश्चन नंबर वन, पृथ्वी पर अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सर्वाधिक जैव विविधता पाए जाने के प्रमुख कारण क्या हैं इनमें से? इस क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन का अपेक्षाकृत अबाधित रहना और उच्च मौसमी परिवर्तन, इस क्षेत्र को अधिक सौर ऊर्जा की प्राप्ति। नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करिए। तो देखिए, जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है उसमें सर्वाधिक बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, पर्याप्त मात्रा में सनलाइट है, रेनफॉल है। तो इस क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन का अपेक्षाकृत अबाधित रहना करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट। उच्च मौसमी परिवर्तन नहीं बल्कि निम्न मौसमी परिवर्तन होता है, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, एलिमिनेट करो तो इसको जरा। इस क्षेत्र को अधिक सौर ऊर्जा की प्राप्ति होती है, अधिक वर्षा की प्राप्ति होती है, तो सारे के सारे तो नहीं होंगे करेक्ट, बी करेक्ट हो जाएगा, एक और तीन, और 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा। तो देखिए कथन दो सही नहीं है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पृथ्वी की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। क्या क्या कारण हो सकते हैं इसके? देखिए, जाति उद्भवन लंबे समय का कार्य है। शीतोष्ण क्षेत्र में प्राचीन शीतोष्ण क्षेत्र में प्राचीन समय से बार बार हिमनद यानी ग्लेशियरों का जमना या बर्फ़ जमना इत्यादि से होता क्या है, मतलब जो स्पीसीज हैं वो ज़्यादा पनपती नहीं है, जबकि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जो है लाखों वर्षों से अपेक्षाकृत अबाधित रहा है। इसी कारण जाति विकास जो है तथा विविधता के लिए जो है बहुत समय मिलता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में इन कंपेरिजन टू शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की तुलना में। देखिए, उष्णकटिबंधीय पर्यावरण शीतोष्ण पर्यावरण से अलग है तथा कम मौसमी परिवर्तन दर्शाता है। तो शीतोष्ण में अधिक मौसमी परिवर्तन होगा, अधिक विभिन्नता पाई जाएगी, उष्णकटिबंध में कम पाई जाएगी। शीतोष्ण सॉरी उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों को अधिक सौर ऊर्जा उपलब्ध होती है, जिससे उत्पादन अधिक होता है और इससे परोक्ष रूप से जैव विविधता जो है वो अधिक विकसित होती है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। इनमें से किस क्षेत्र को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है? किसको कहा जाता है पृथ्वी का फेफड़ा? भारत के महान हिमालय क्षेत्र को, ऑस्ट्रेलिया के उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को, या अफ्रीका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्र को, या फिर अमेजन वर्षा वनों को? पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है किसको? अमेजन वर्षा वनों को। किसको? अमेजन वर्षा वन, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए, अमेजन वर्षा वन को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है। इस विशाल वन में पौधों एवं जंतुओं की करोड़ों जातियाँ यानी स्पीसीज निवास करती हैं।
तो इन सबसे कहीं ज़्यादा है अमेज़न वर्षा वन में। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए, इनमें से कौन सा जो है जैव विविधता के ह्रास का सर्वाधिक प्रमुख कारण है? ये सारे के सारे कारण जैव विविधता के ह्रास के हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रमुख क्या हो सकता है इनमें सोचिए। ज्वालामुखी उद्गार या विदेशी प्रजातियों का आक्रमण या स्थानीय प्रजातियों का आक्रामकता या फिर आवासीय विखंडन और क्षति। देखिए, ज्वालामुखी उद्गार ठीक है, चलिए विदेशी प्रजातियों का आक्रमण ठीक है, स्थानीय प्रजातियों की आक्रामकता भी ठीक है, लेकिन अगर आप किसी का घर ही नष्ट कर दोगे, उसका हैबिटाट लॉस कर दोगे, उसका आवास नष्ट कर दोगे, उसका विखंडन कर दोगे, तो कहाँ जाएगी वो जाति, वो स्पीसीज़? तो सबसे ज़्यादा खतरनाक यही है सर्वाधिक ह्रास का प्रमुख कारण आवास का विखंडन और क्षति। तो देखिए, जंतु एवं पौधों के विलुप्तीकरण का सबसे प्रमुख कारण है आवासीय क्षति और उनका विखंडन। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में होने वाली आवासीय क्षति इसका सबसे अच्छा उदाहरण है। एक समय वर्षा वन पृथ्वी के 14% क्षेत्र में फैले हुए थे, लेकिन अब वे 6% से अधिक क्षेत्र में नहीं हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। जैविक विविधता बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, यहाँ पर जातीय समृद्धि बहुत अधिक होती है। ये क्षेत्र केवल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। केवल इन क्षेत्रों को जैविक विविधता संरक्षण के इन सीटू संरक्षण के अंतर्गत शामिल किया जाता है। In situ conservation, in situ या एक्स सीटू। देखिए, पहला वाला करेक्ट है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट क्षेत्र के संदर्भ में यहाँ पर जातीय समृद्धि बहुत अधिक होती है। ये क्षेत्र ऐसा नहीं है केवल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं, गलत है। शीतोष्ण में ही पाए जा सकते हैं, तो टुंड्रा प्रदेश में ही पाए जाते हैं, उपोष्ण में ही पाए जा सकते हैं। तीसरा वाला करेक्ट है, इन क्षेत्रों को जैव विविधता संरक्षण के इन सीटू कंजर्वेशन के अंतर्गत शामिल किया जाता है। एक और तीन करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, एलिमिनेट करके आंसर लगा दीजिए सी। तो केवल कथन एक और तीन सही हैं, दो सही नहीं है। जैव विविधता के हॉटस्पॉट क्षेत्र वे क्षेत्र हैं जहाँ पर जातीय समृद्धि बहुत अधिक और उच्च स्थानिक प्रजातियाँ होती हैं जो अन्य स्थानों पर नहीं होती। यद्यपि संसार के सारे हॉटस्पॉट आपस में मिलकर पृथ्वी के दो प्रतिशत से भी कम है देखा जाए तो। जैव विविधता के हॉटस्पॉट उष्णकटिबंधीय, उपोष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय एवं अन्य क्षेत्रों में पाए जा सकते हैं। हॉटस्पॉट क्षेत्रों का संरक्षण इन सीटू कंजर्वेशन के अंतर्गत आता है। अगर एक्स सी टू होता तो गलत होता। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। किसी भी भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता की क्षति के लिए निम्न में से कौन से कारण जिम्मेदार हो सकते हैं? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है और कई बार बताया होगा आपको। बताइए, पहला स्टेटमेंट है, शाकाहार को प्रोत्साहन देने से जैव विविधता की क्षति होगी या फिर उसको लाभ मिलेगा? अतिदोहन करने से, जलवायु परिवर्तन से, आवासीय क्षति और विखंडन से तो होगा ही होगा। देखिए, बायोडाइवर्सिटी को क्षति हो सकती है इसमें आवासीय आवास का विखंडन करना, क्षति करना, जलवायु परिवर्तन तो सबसे पहले मस्ट है। अतिदोहन से भी शाकाहार को प्रोत्साहन देने से जो है जैव विविधता को लाभ मिलता है। तो करो तो एलिमिनेट, जहाँ पर एक है वो नहीं होगा। इसका आंसर हो जाएगा दो तीन चार, दो तीन चार, केवल दो तीन चार।
तो देखिए, जातीय विलोपन की बढ़ती हुई दर जिसका विश्व सामना कर रहा है वह मुख्य रूप से मानव क्रियाकलापों के कारण है। इसके चार मुख्य कारण हैं। जलवायु परिवर्तन, चार से भी ज़्यादा हो सकते हैं, निम्न कर सकते हैं ना, इसके निम्न मुख्य कारण है। जलवायु परिवर्तन, आवासीय क्षति तथा विखंडन, अतिदोहन और विदेशी जातियों का आक्रमण। चार भी करेक्ट हो सकता है क्योंकि जलवायु परिवर्तन हो गया, फिर आवासीय विखंडन क्षति हो गया, अतिदोहन है, विदेशी प्रजाति हो गई, ये मेन चार, फिर सह विलुप्तता भी, बहुत सारे जीव खुद ही विलुप्त होते रहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से भारत के हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं? Western Ghat, western Himalaya, Indo Burma Himalaya और सुंडालैंड। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है प्रश्न, इसको भूलना मत कभी। भारत के हॉटस्पॉट क्षेत्र कौन से हैं? देखिए पश्चिमी घाट तो है, वेस्टर्न घाट है, और पश्चिमी हिमालय तो है नहीं, इंडो बर्मा हिमालय है, सुंडालैंड है। है तो इनकरेक्ट क्यों कर रहा हूँ मैं, करेक्ट हुआ ना। एक तीन चार, एक तीन चार बी है इसका उत्तर। तो देखिए भारत में जैव विविधता के तीन हॉटस्पॉट हैं, एक है वेस्टर्न घाट पश्चिमी हिमालय और दूसरा है सुंडालैंड। सुंडालैंड यानी भारत श्रीलंका के बीच सुंडालैंड, और इंडो बर्मा हिमालय क्षेत्र। इन क्षेत्रों में आवासीय जातीय आवासीय आवासित जातियों की संख्या जो है वो अत्यधिक है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। पृथ्वी पर कुल जैव विविधता में पादपों की जातीय विविधता कुल कितने प्रतिशत है? पृथ्वी पर पृथ्वी पर कुल जैव विविधता में पादपों की जातीय विविधता है पचास प्रतिशत नहीं है, बाईस प्रतिशत है। तो देखिए पृथ्वी पृथ्वी पर कुल जैविक विविधता है, जैव विविधता में जंतुओं का प्रतिशत सत्तर प्रतिशत से अधिक है, जबकि शैवाल, कवक, ब्रायोफाइट, आवृतबीजी तथा अनावृतबीजी जैसे पादपों को मिलाकर बाईस प्रतिशत से अधिक नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से जैव विविधता संरक्षण के स्वयं स्थानीय मतलब इन सीटू कंजर्वेशन पद्धति के अंतर्गत आते हैं? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ही बहुत पूछते हैं, PCS का फेवरेट है ये। तो राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क इन सीटू में आता है, वन्यजीव अभ्यारण्य इन सीटू में आता है, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व इन सीटू में आता है, और बॉटनिकल गार्डन जो है एक्स सी टू में आता है, सीड बैंक हो गए, ये भी एक्स सी टू में आते हैं। तो दो को एलिमिनेट कर दो, जहाँ जहाँ दो वो नहीं होगा, बिल्कुल इसका आंसर आपको मिल जाएगा एक तीन चार। तो देखिए जैव विविधता संरक्षण के इन सीटू कंजर्वेशन पद्धति के अंतर्गत नेशनल पार्क आता है, वन्य जीव अभ्यारण्य आते हैं, जैव मंडल रिजर्व आरक्षित क्षेत्र आते हैं, बॉटनिकल गार्डन नहीं आता, सीड बैंक नहीं आता, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। जैव विविधता संरक्षण के बाह्य स्थानीय मतलब एक्स सी टू संरक्षण विधि के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करना है। उधर इन सी टू था या एक्स सी टू है, दो हैं in situ ex situ. देखिए इस पद्धति के अंतर्गत संकट संपन्न पादप एवं जंतुओं को उनके प्राकृतिक आवास में ही संरक्षित किया जाता है।
और जंतु उद्यान कौमा वनस्पति उद्यान एवं जीव सफारी का निर्माण भी इसी के अंतर्गत आता है। बताइए। देखिए, बोटानिकल गार्डन तो हो गए, वनस्पतिक उद्यान, जीव सफारी भी इसी के अंतर्गत आता है, जंतु उद्यान भी इसी के अंतर्गत आते हैं। तो दूसरा करेक्ट हो गया, पहला गलत है। पहला गलत है क्योंकि यहाँ क्या लिखा, X C two. X C two का मतलब है पादपों, जो संकट संपन्न जंतु और पादप हैं उनके लिए जो है प्राकृतिक आवास में संरक्षण दिया जाता है, उनको बाहर संरक्षण दिया जाता है। तो केवल दो करेक्ट है यहाँ पर, पहला इनकरेक्ट है। तो एक्स सी टू के अंतर्गत आते हैं जीव सफारी, वनस्पति उद्यान, सीड बैंक और जंतु उद्यान। और इन सी टू के अंतर्गत आते हैं नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व और वन्य जीव अभ्यारण्य। कॉमा लगा देते हैं यहाँ पर। तो देखिए, कथन एक असत्य है, संकट संपन्न पादप एवं जंतुओं को उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षित करना इन सीटू संरक्षण कहलाता है, और जो बाह्य स्थान है उसमें संरक्षण विधि में संकट संपन्न पादपों एवं जंतुओं को उनके आवास, प्राकृतिक आवास से अलग जो है एक विशेष स्थान पर उनकी अच्छी देखभाल की जाती है और इन्हें सावधानी पूर्वक संरक्षित किया जाता है। तो इन सीटू कंजर्वेशन में क्या है, स्वयं स्थानीय, मतलब उनके ही प्राकृतिक वास में उनको संरक्षण। और एक्स सीटू कंजर्वेशन में क्या है, संकट संपन्न पादपों और जंतुओं को प्राकृतिक आवास से अलग एक विशेष स्थान पर जो है उनकी देखभाल की जाती है, उनको संरक्षण दिया जाता है। दूसरा वाला करेक्ट है क्योंकि जंतु विज्ञान, वनस्पतिक उद्यान, जीव सफारी का निर्माण बाह्य स्थानीय संरक्षण यानी एक्स सीटू कंजर्वेशन पद्धति के अंतर्गत किया जाता है। ऐसे बहुत से जंतु हैं जो कि वनों से विलुप्त हो गए हैं लेकिन जंतु उद्यानों में सुरक्षित हैं। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। नीलगिरी ताहर से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। यह है नीलगिरी ताहर। देखिए, इसे स्थानीय बोलचाल में नीलगिरी साकिन या केवल साकिन के नाम से भी जाना जाता है। यह तमिलनाडु, केरल में तथा पश्चिमी घाट के दक्षिण भाग में रहने वाला एक जंगली जीव है। इसे आईयूसीएन की लाल सूची में क्रिटिकल इंडेंजर्ड सीआर है ये, मतलब गंभीर रूप से संकटग्रस्त है क्या, बताइए। नीलगिरी ताहर के ऊपर पहले भी प्रश्न बने होंगे। क्रिटिकल इंडेंजर्ड नहीं है ये, ओनली सी है, सी मतलब ओनली ई है, मतलब इंडेंजर्ड है, लुप्त प्राय है। गलत है स्टेटमेंट पहला। तीसरा, इसे स्थानीय भाषा में नीलगिरी साकिन या फिर केवल साकिन के नाम से जाना जाता है। पहला वाला करेक्ट है, पहला वाला करेक्ट है तो, और तीसरा वाला इनकरेक्ट है तो ये तो हो नहीं सकते। यह तमिलनाडु व केरल में पाया जाता है तथा पश्चिमी घाट के दक्षिणी भाग में रहने वाला एक जंगली प्राणी है। तो केवल एक और दो करेक्ट है, थर्ड वाला इनकरेक्ट है। तो देखिए, नीलगिरी ताहर की बात करें तो भारत के तमिलनाडु व केरल राज्यों में नीलगिरी पर्वत और पश्चिमी घाट के दक्षिणी भाग में रहने वाला है यह जंगली प्राणी, जिसके निकट संबंधी है जंगली बकरी और भेड़।
इसे स्थानीय बोलचाल में नीलगिरी साकिन मतलब आईवैक्स और केबल साकिन के नाम से भी जाना जाता है। ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है। इंडेंजर्ड मतलब संकटग्रस्त है, मतलब लुप्त प्राय है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड ये है नहीं। तो ये दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इनका रिवीजन कर लेना इन्वायरमेंट और इकोलॉजी के। धन्यवाद।